Electronics वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और बैल आइकन को दबाएं latest वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics वर्मा तो दोस्तो आज हम बात करेंगे इंडेक्टर के बारे में कि बहुत से भाई जो है हमारे इंडेक्टर जो है बहुत से तो आप इंडेक्टर देखिए इस तरीके से देख के पहचान लेते हो कि यह एक इंडेक्टर है देखे यहां पर भी यह लगा हुआ यह एक इंडेक्टर है तो देखे दोस्तों यह इंडेक्टर इसलिए लगाते ह हम अपने circuit में कि एक तो यह इंडेक्टर जो है जब हम इसमें power देते हैं तो यहाँ पर एक magnetic field बनती है तो magnetic field से क्या होता है दोस्तों यहां पर क्या है कि ज्यादा तर यह जो है पहले तो आप यह देख लिए ज्यादा तर जो आपको मिलेगी यह आपको DC सप्लाई पर सबसे ज्यादा मिलेगी एसी इस प्लाई पर देखने के लिए बहुत कम मिलेगी डीजी सप्लाई पर इस इंडेक्टर का यूज करते हैं सबसे ज्यादा लेकिन मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई है दोस्तों कि हमारे बहुत भाई जो हैं कभी-कभी क्या होता है कि देखें एक इंडेक्टर इस तरी तो देखिए इंडेक्टर और रजिस्टेंस के बीच में पहले मैं आपको बता दूँ देखिए इसको पहचानेंगे कैसे आप देखे यह जो इंडेक्टर है इसके अंदर देखे रिजिस्टेंस बिल्कुल सीधे होती है देखे जो इसकी पिने है यह पिने देखे इसकी बिल्कुल एकदम सीधी होती है और यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर देखे यह थोड़ी सी जो इसका मटेरियल है यह आगे की तरह पाजाता है और इनका जो इंडेक्टर है देखे रजिस्टेंस जो होती है हमारी वो कुछ इस तरीके से होती है कुछ इस तरीके से हमारी रेजिस्टेंस कुछ इस तरीके से होती है इस तरीके से लेकिन जो आपका इंडेक्टर होता है वो इंडेक्टर कुछ इस तरीके से होता है इस तरीके से इंडेक्टर आपका इस तरीके से होता है resistance इस तरीके से होती है और बहुत से जो inductor होते हैं वो कुछ इस तरीके से होते है इस तरीके से तो देखे इनकी पहचान कुछ इस तरीके से है कुछ inductor इस तरीके से होते हैं कुछ इस तरीके से होते हैं लेकिन resistance जो है वो आपको इसी तरीके से ही मिलेगी देखिए मेरे पास ये तीन रजिस्टेंस है और ये देखिए ये तीनों रजिस्टेंस एक ही डिजाइन किये ये देखिए लेकिन यहाँ पर जब मैं इंडेक्टर को पकड़ लेता हूं अब देखिए मैं आपको दिखाता हूं तो इसके अंदर देखिए देखिए जैसे कि मैंने आपको दिखाया यह इंडेक्टर लगा हुआ यहां पर यह देखिए यह तो आपने देख लिया आसानी से पहचान लेते हैं कि इस तरीके से इंडेक्टर है लेकिन यह इंडेक्टर बनती है उससे जो है यह जो supply के अंदर जो negative positive जो बनते हैं उसको एक ही direction के अंदर flow कराने के लिए पूरी कोसिस करती है तो यह इसी तरीके से ही काम करती है और इसको जादतर दोस्तों DC supply के अंदर लगाया जाता है तो देखिए मैं इसको जरा निकाल के भी दिखा देता हूँ आपको कहीं आप वीडियो में कहें कि यह resistance है मैं आपको पूरूप करके ही दिखा देता हूँ कि दोस्तों यह एक इंडेक्टर ही है देखिए यह यह देखिए तो यह देखिए दोस्तों इसके अंदर यह wire है देखिए कितनी सारी यह देखिए अगाद तो यह दोस्तों एक इंडेक्टर ही होता है लेकिन गपादा आपको कि आप अभी आप अप अपणी स congratus iba कभी कनफ्यूज ना होएं कि इंडेक्टर की पहτyba कैसे करें और रनंच की पहक्यान कैसे करें तो इंडेक्टर जो है पजिए दोस्तों वह एकदम आपको देखने से ही पता लग जाएगा शुनर की होती है वह उसका को यह diagram में दिखाया कि resistance जो होती है वो कुछ इस तरीके से होती है इस तरीके से और जो इंडेक्टर होता है उसके वो दो तरीके के होते हैं एक तो जो यह मैंने आपको design दिखाया इस तरीके का यह इस तरीके का इंडेक्टर होता है और एक इंडेक्टर कुछ इस तरीके से होता है और मैं आपको यह देखिए कुछ image भी दिखा रहा हूं कि आपको जो पता लग जाए कि इंडेक्टर जो है किस-किस तरीके के होते हैं तो देखें इंडेक्टर के अंदर यह इस तरीके से पोईली होती है तो ये दोस्तों ये इंडेक्टर क्या होता है कि ये इंडेक्टर जो है हमारे कुछ ज्यादा वैलू के होते हैं और ये जो इंडेक्टर होते हैं ये हमारे कम वैलू के होते हैं और ये DC सर्कुट के अंदर इसको थोड़ा छोटा इसलिए बनाया लिये जाता ह जिसे की यह कोई भी छोटे सर्केट में आ जाए तो यह देखिए इसके अंदर बहुत ज्यादा होती है यह देखिए यह एक इंडेक्टर ही बनाया होता है पूरा और इसके अंदर यह देखिए और यह कहा है तो कि यह जो यह अंदर देखिए मैगनेड भी तो इसके अंदर दिखाई देजये आपको देखिए यह Pele मेगनेट है और यह कोपर वायर है तो इसके अंदर से जब डीसी सप्लाई गुजरेगी तो इसके अंदर एक मैगनेटिक फिल्ड बनेगी उसी तरीके से दोस्तों काम करती है तो यह वीडियो दोस्तों मैंने इसलिए बनाई दी कि आप जो है कभी भी इस चीज में लेकिन आप इसके जो जो इसका यह है डीजाइन इससे आप पहचान सकते हैं कि हाँ यह इंडेक्टर है तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक सेर और सस्क्राइब जुरू करना और बैल का आइकन को जुरू दबाना क्यूंकि मै आगे भी ऐसी ही वीडियो लाता रहूंगा